Good morning good morning all of you. Teachers of mobile के स्कूल, टीचर्स ऑफ बिहार के स्कूल ऑन मोबाइल पे आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा सुविचार पॉजिटिव थॉट थॉट कोटेशन है, जीवन विज्ञान के प्रयोग जैसा है। हम जितने बार प्रयोग करेंगे हमारा जीवन पहले से और बेहतर होता जाएगा। तो हमें अपने जीवन के प्रयोग को हमेशा करते रहना चाहिए, नए नए प्रयोगों को अपने जीवन में शामिल करना चाहिए। जैसे कि आज हम लॉकडाउन में एक नए प्रयोग के रूप में हम लोग ऑनलाइन हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, तो ये हमारे लिए एक नया ही प्रयोग है अपने हमारे जीवन में। तो अब हम आते हैं अपने आज के क्लास के क्लास पर। तो आज का हमारा टॉपिक है, आज का हमारा टॉपिक है गति। गति और समय को हम लोग कल के ही क्लास से शुरू कर दिए हैं, जिसे हमें आज भी समझना है। तो हम लोग सबसे पहले गति को समझते हैं। तो गति को समझने के लिए हम लोग क्या समझते हैं कि दुनिया में हर वस्तु, सारी वस्तुएं गतिशील हैं, गतिमान हैं, और वो good morning, good morning Shweta, thank you. तो दुनिया में हर समय हर वस्तु गतिमान है, वो चाहे कोई भी वस्तु हो, कोई स्थिर नहीं है, सारी वस्तुएं हमारी गति में है, मोशन में। गति को इंग्लिश में क्या कहते हैं? मोशन। तो गतिमान वस्तुएं जैसे हवाई जहाज, हमारे बर्ड्स जो चिड़िया हैं, हवाई जहाज हैं, चाहे हमारा ह्यूमन बॉडी है, सब कुछ गति में है। चाहे हम रेस्ट में हम बैठे हुए हैं, फिर भी हम लोग सांस ले रहे हैं, हमारा बॉडी अंदर से गति कर रहा है। Good morning, good morning Shweta. <laughs> तो हमारे शरीर की गति में हम लोग जो गति कर रहे हैं, तो ये गतियों को समझने के लिए ये गतियां मैंने कल बताई आपको, दो प्रकार की होती है। एक होती है तीव्र गति और दूसरी होती है मंद गति।
तीव्र गति और मंद गति, इन गतियों को समझने के लिए भी हम एक बात को समझते हैं कि अगर मान लीजिए हम एक दौड़ का आयोजन कर दें जिसमें कुछ बच्चे हैं वो दौड़ रहे हैं, तो हम लोग इसको हम लोग समझते हैं कि अगर जो लास्ट पॉइंट में जहाँ पहुँचना है हमारे फिनिश पॉइंट पे, उस पॉइंट पे जो बच्चा सबसे पहले पहुँचता है और कम समय में पहुँचता है वो हमारा बच्चा फर्स्ट आता है। तो इसके लिए हमें क्या है, समय। गति समय के सापेक्ष है। गति को हमेशा हम समय के साथ लेकर चलते हैं, motiontime के साथ चलता है। इससे हम लोग क्या समझते हैं, motiontime के साथ चलता है। तो हमें इसके गति को समझने के लिए समय को भी समझना बहुत जरूरी है। तो अब आते हैं हम लोग अपने टाइम पे, समय पे। पहले जमाने में जब हमारे पूर्वज होते थे, वे लोग अगर महीने को समझना है कि हमारा मंथ है, एक अमावस्या से दूसरे अमावस्या के बीच में वे लोग एक महीना मानते थे। एक सूर्योदय से दूसरे सूर्योदय के बीच में एक दिन मानते थे। पृथ्वी अपनी कक्ष पे, जो अक्ष पे एक बार घूमेगी, सूर्य की परिक्रमा लगाएगी, तो हमारे चार मौसम बनते हैं। उस हिसाब से वे वर्ष को मानते थे कि एक साल कंप्लीट हो गया। तो इस तरह से हमारे पूर्वज मानते थे और यही आज भी हमारा चलते आ रहा है। हम लोग इसी तरह महीना, वर्ष हम लोग भी, हम लोग भी समझते हैं। अपने अक्ष पे जब पृथ्वी एक बार घूमती है तो हमारा दिन रात बन जाता है। तो अगर हम लोग, ये तो बड़ा बड़ा टाइम है, बड़े बड़े ड्यूरेशन है टाइम के, जिनको हम लोग ऐसे समझते हैं। अगर छोटे छोटे टाइम को समझना है, अगर हमें छोटा छोटा जैसे दस मिनट, एक घंटा, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग घड़ी का उपयोग करते हैं। हम लोग किसका उपयोग करते हैं, घड़ी का। तो बच्चों आप लोग भी जानते हैं घड़ियां भी कई प्रकार की होती हैं। कुछ हमारे हाथ पे पहनने वाली घड़ियां होती हैं, कुछ दीवार पे घर टंगने वाली घड़ी होती है, कुछ, कुछ हमारी टेबल क्लॉथ हो, टेबल, टेबल वॉच होती है, टेबल पे रखने वाली घड़ी होती है। घड़ी में हमेशा तीन सुई पाए जाते हैं। घड़ी में तीन सुई पाई जाती है जो हमें घंटा, समय और मिनट को बताती है।
घड़ी की तीन सुइयों में एक सुई हमें घंटा बताती है, एक सुई हमें मिनट बताती है और एक सुई जो है हमें सेकंड बताती है। तो हमारी ये जो घड़ी है, इसमें जो सबसे छोटी है, इस घड़ी में जो सबसे छोटी हमारी सुई है, वो हमें क्या बताती है? जो सबसे छोटी सुई है घड़ी की, वो हमें घंटा बताती है। वो जैसे जैसे आगे बढ़ती है, वैसे वैसे हम समझते हैं कि अगर वो तीन से चार पे चली गई, यानी हमारा एक घंटा हो गया, चार बज गया। अगर जैसे हमारी सुई बारह पर चली गई, अगर सुई छोटी वाली तो हमारा बारह बज गया। तो ये सब छोटी छोटी बातें ये आपको अच्छी अच्छी तरह से मालूम है, ये मुझे पता है। तो आपको ये भी मालूम है, आप लोग मैथ में पढ़े हैं, लगभग फोर, थ्री, फोर क्लास का ही ये सारी बातें हैं कि साठ मिनट होता है तो उस तरह से हमारा एक घंटा बनता है, ये सब आपको सभी बातें आपको मालूम है। तो सबसे बड़ी बात यहाँ है जो हमें फिजिक्स, ये जो हमारा चैप्टर है, ये क्या है? भौतिकी का चैप्टर है, फिजिक्स का चैप्टर है। तो फिजिक्स में घड़ी को समझने के लिए, हमें समय की माप को समझने के लिए आवर्ती गति, घड़ी किस गति पर चलती है, किस मोशन में चलती है, आवर्ती गति के मोशन में चलती है। आप लोग कुछ घड़ियों को देखे होंगे जिनमें कि मेरे पास वो भी घड़ी है नहीं मेरे पास घर पे, जिसमें एक घंटा को बताने के लिए एक उसमें एक पेंडुलम की तरह लटका होता है और वो जब एक घंटा हो जाता है तो हिलता है और बजता है और बोलता है एक घंटा टन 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 टन, बताता है कि एक घंटा हो गया। फिर वो बजता है, जब एक घंटे के बाद फिर वो बजना शुरू कर देगा। तो इस तरह हमारा घड़ी टाइम बताता है बज करके। तो आवर्ती गति को समझने के लिए मैंने आपके लिए एक लोलक को लटकाया है, जो लोलक हम लोग चलिए देखते हैं कि वो लोलक कैसे हम लोग आवर्त में हमारा काम करता है लोलक का। ये देखिए, ये है हमारा लोलक जो मैंने लटका रखा है। तो ये लोलक अगर एक बार हम लोग खींचकर इसको छोड़ दें, आपको दिख रहा है, तो ये ये लोलक जो है दोलन में अपना दोलन करता है, आगे पीछे ये मूव करता है। ये आप लोग देख रहे हैं बच्चों। तो ये एक बार खींचा जाएगा और ये उतनी ही दूरी उधर भी जाएगा जितना दूर हम इधर इसको खींचते हैं।
तो जितनी दूर हम इधर इधर हम उस गोल लोलक को हम लोग नचाते हैं, उतनी ही दूर वो उस साइड भी जाता है। और इस तरह वो अपना एक गति जो है, जो अपना मोशन है, वो कंप्लीट कर रहा है। तो ये जो गति जो लोलक में पाई जा रही है, इसी गति के आधार पे हमारा क्या बना है? घड़ी। घड़ी में भी इसी प्रकार की गति को हम लोग देखते हैं, पाते हैं। तो आपके किताब में भी इस इस लोलक को समझाया गया, आप अपनी किताब में भी देखिए। तो ये देखिए, ये है लोलक, ये आप लोग देख पा रहे हैं। ये लोलक जो है सबसे पहले ज़ीरो पोजीशन पे है। ये बच्चों, ये लोलक सबसे पहले चित्र ए में ज़ीरो पर है। ये देखिए, एक हुक की सहायता से लोलक को लटकाया गया है। ये सरल लोलक है और उसके बाद इस लोलक को हम एक पॉइंट ए पर ले जाते हैं और उसे छोड़ देते हैं। ये क्या है? लोलक यहाँ से ज़ीरो से होता हुआ ये बी पर आ गया और ए दोलन करते समय लोलक के गो, गोलक की विभिन्न स्थितियाँ। ये जो गोला है ये सबसे पहले कहाँ गया? ए पर। ए से आया फिर ज़ीरो पर फिर इधर से आया ये बी पर। तो इस तरह इसकी वी इसकी जो स्थिति है ये बदल रही है। लोलक की स्थिति को बदलते हुए दर्शाया गया है। इस दोलन की सहायता से इसको समझाने का प्रयास किया गया है। तो अब बच्चों हम लोग देखते हैं कि लोलक जो है सबसे पहले मध्य स्थिति यानी कि मिडिल में, मध्य में जब है, मिडिल में है तो ये कहाँ है? ओ पर, ज़ीरो पर है। ये यहाँ से खींचकर कहाँ ले गए? खींचकर लोलक को कहाँ ले गए? ए पर। और ए से फिर ये कहाँ जाएगा? ए से किस तरफ़ गया? बी की तरफ़। अब पुनः वह लोलक फिर कहाँ गया? फिर वो लोलक गया ज़ीरो पर, बी से फिर गया ज़ीरो पर और ज़ीरो से गया ए पर। तो ये लोलक इसी तरह से कुछ देर तक अपना दोलन करता है, अपने आप को नचाते रहता है। तो इस प्रकार हम लोग घड़ी को, समय को देखिए, इसी आधार पे समय को बनाया गया है। एक लोलक द्वारा एक दोलन को पूरा करने में जितना समय लगता है उसे लोलक का आवर्त काल कहते हैं।
तो बच्चों, यहाँ पे हमारा आवर्त काल बन रहा है। आवर्त काल लोलक को एक दोलन, यानी ज़ीरो पॉइंट पे लोलक सबसे पहले सीधे खड़ा है, वो वहाँ से कहा जा रहा है? ए पर। हम उसको खींचे तो वो कहाँ गया? ए पर, फिर वो गया ज़ीरो पर, फिर वो गया बी पर, फिर जब वो रिटर्न होगा उधर से तो वो बी से ए ज़ीरो पर आएगा, फिर ज़ीरो से ए पर जाएगा। तो ये जो हमारा दोलन जो कर रहा है लोलक, इसका एक दोलन एक बार ज़ीरो से ए पर जाना और उसके बाद बी पर जाना, ये हमारा कहलाता है आवर्त काल। तो आप लोग सबसे पहले आवर्त काल आज याद करेंगे। लोलक सबसे पहले कहाँ है? बीच में है, ज़ीरो पर है, शून्य पर है, जो हमारा मिडिल पॉइंट है हमारा, उस पर है लोलक। वो वहाँ से हम लोग जब एक एक बार उसको खींचते हैं तो वो किधर गया? ए की तरफ़ गया। ए पर हम लोग खींच के, जैसे आप झूले पर बैठते हैं, लोलक एक तरह से झूला, जैसे आप झूले पर बैठते हैं, जब आपको पीछे की तरफ़ ले जाके छोड़ दिया जाता है तो वो झूला आगे बढ़ जाता है। आप लोग चाह करके भी अपने झूले को तुरंत रोक नहीं सकते, वो जितना आपको पीछे गए हैं उतना ही वो आप आगे गए होंगे। आप ज़रूर झूले पर बैठकर इस बात को सम, समझ समझे होंगे या झूले को याद कीजिए, आपको याद आएगा। इस दोलन की गति को आप समझ सकते हैं झूले की मदद से। तो जितना हम पीछे गए उतना ही आगे गए। झूले पर जब आप बैठते हैं तो जितना आपको पीछे ले जाया जाता है उतना ही आप आगे की तरफ़ भी बढ़ जाते हैं। तो एक बार पीछे जाना और फिर आप बीच में आते हैं, जहाँ से आप शुरू हुए थे वहाँ पहले आप पीछे खींचे जाते हैं, फिर आते हैं, फिर उधर जाते हैं। तो ये जो एक दोलन है, ये एक बार जो आपका झूले पर झूलना है एक बार, उसे कहते हैं आवर्तकाल। ये आवर्तकाल कहा जाता है। तो आवर्तकाल है, आपको याद करना है आवर्तकाल। लोलक द्वारा एक दोलन को पूरा करने में लगा समय आवर्तकाल कहा जाता है। लोलक द्वारा एक दोलन में पूरा करने में लगा समय आवर्तकाल कहते हैं। तो तो हमारा एक क्वेश्चन बनता है कि क्या हर बार का हमारा दोलन का समय एक ही होगा? जब हमारे डोलने का समय हर बार में एक ही होगा? नहीं, कभी हमारा झूला बहुत ज़्यादा आगे, फिर वो धीरे धीरे स्लो भी होता है ना? झूला धीरे धीरे स्लो होता है और धीरे धीरे धीमा होते होते वो बीच में आकर के रुक जाता है हमारा झूला। तो हमारा वहाँ पे धीरे धीरे वो हमारा आवर्तकाल धीरे धीरे कम होता है और बीच में फिर आकर रुक जाता है। बच्चों, आपको समझ में आ रही है? तो हमारा आवर्तकाल आप लोग पहले आज, आज का हमारा पॉइंट क्या है? आवर्तकाल। टाइम को समझना है तो आवर्तकाल को समझना पड़ेगा। फिर हम इसको और डिटेल में और अच्छे से गति के प्रकार को भी समझ सकते हैं कि मोशन के कितने प्रकार है। How many types of motion good morning Gaurav. बहुत लेट। तो जो गति है, मोशन है, ये कितने टाइप्स के हैं, इसको समझना भी ज़रूरी है आपको। तो आप सबसे पहले आज जाने हैं घड़ी के बारे में, और घड़ी में भी लोलक के बारे में। तो लोलक को हम लोग सबसे पहले एक उसमें एक गोल सा कुछ भी घिरनी उड़नी कुछ भी लेकर के लटका देते हैं, उसके बाद उसको एक बार खींचते हैं और फिर छोड़ देते हैं, जैसे झूले पर बैठ के करते हैं। तो एक बार हमारे झूले को पीछे जाना और फिर पीछे से उतनी ही दूर आगे जाना, इन समय को जो जितना समय लगता है वो क्या कहलाता है? आवर्त काल कहलाता है। ये झूला फिर धीरे धीरे झूलते झूलते फिर अपनी बीच की स्थिति में आ जाती है, यानी अपनी पहले की स्थिति में आ जाती है, ज़ीरो पर आ जाती है। तो हमारा दोलन को समझ सकते हैं एक झूले के द्वारा भी। तो बच्चों, हमारा समय जो है, ओके, कोई बात नहीं है बाबू गौरव, कोई बात नहीं है, बैटरी चार्ज नहीं है, कोई बात नहीं है, आप आए वही बहुत अच्छी बात है। तो समय का मात्रक, समय को भी मापा जाता है, जैसे आप बल को मापते हैं, बल को हम लोग फोर्स कहते हैं, तो बल का मात्रक फोर्स है, न्यूटन प्रति मीटर। हर चीज का एक मात्रक बनता है जिससे उसको हम लोग सूचित करते हैं। मात्रक से हम लोग किसी भी समय को या किसी भी वस्तु को सूचित किया जाता है, जो हमारा मात्रक कहलाता है तो हमारा समय का मात्रक है सेकंड। समय का मात्रक है सेकंड और इसको एस से सूचित किया जाता है। कहीं भी आप एस देखेंगे 60 एस मतलब 60 सेकंड। तो समय को किससे सूचित करते हैं? एस से, और एस क्या है? सेकंड है। तो हमारा हम लोग तो जानते हैं ये घंटा में भी होता है, मिनट में भी होता है, सेकंड में भी होता है, समय दिन में भी होता है, वर्ष में भी होता है, महीने में भी होता है। समय बहुत प्रकार के हैं। महीना भी समय है, वर्ष भी समय है, दिन भी समय है, हमारा घंटा भी समय है और मिनट भी समय है। सभी समय है, लेकिन समय को सिर्फ हम इसका मात्रक है सेकंड। तो समय को किसमें मापते हैं? सेकंड में, और इसका सूचित करते हैं एस से। समय को किससे सूचित करते हैं? एस से। आपको एकदम याद रखना पड़ेगा ये छोटी-छोटी बातें, क्योंकि इससे हम लोग कुछ न्यूमेरिकल भी बनाएंगे, कुछ इसमें हम लोग मैथ के कुछ क्वेश्चंस, जैसे मैथ में आप लोग सॉल्व करते हैं उसी टाइप के मैथ के क्वेश्चंस इसमें भी बनते हैं। अगर आप आप लोग अभी आप लोग अच्छे से समझेंगे तो आप लोग इसमें भी बहुत अच्छे से जैसे मैथ में क्वेश्चन बनाते हैं उसी टाइप के क्वेश्चंस आप इसमें भी बना सकते हैं। तो हम लोग को ये समझना बहुत जरूरी है। उसके बाद भी समझना, आप उसके बाद समझेंगे। अगर आपको किसी को आयु बतानी है तो आप अपना आयु बताते हैं पंद्रह साल, सोलह साल, जितने साल के आप हैं आप अपना बता देते हैं। अगर उसको बोले कोई घंटे में बताइए तो आप उसका घंटा निकालेंगे ना। अगर कोई बोले आप उसको सेकंड में बताइए तो आप सेकंड बताएंगे ना। तो इसी आयु को हम अपने घंटे में भी सूचित कर सकते हैं, सेकंड में भी सूचित कर सकते हैं, मिनट में भी बता सकते हैं, साल में भी बता सकते हैं और दिन में भी बता सकते हैं, महीने में भी बता सकते हैं, हम सप्ताह में भी बता सकते हैं, किसी भी रूप में हम बता सकते हैं। अब हमारा अगला पॉइंट है चाल।
चाल भी चलने का एक गति का एक रूप है चाल। चाल को इंग्लिश में कहते हैं speed, S P double E D. चाल को इंग्लिश में क्या कहते हैं? स्पीड। स्पीड का मतलब होता है चाल। तो समय तो हमारा कैसे निकल जाता है पता ही नहीं चलता है। तो आज का हमारा क्लास का वर्ड होगा स्पीड, चाल, जो कि आप समझेंगे चाल को, स्पीड को कल हम लोग अच्छे से समझेंगे। और आज आप लोग लोलक को अपनी भाषा में लिखकर भेजेंगे मुझे, आपका होमवर्क है। और एक लोलक की जाने आने की गति और उसकी माध्य गति को आप बताएँगे। जैसे कि आपको फिगर मैं आपको बता रही हूँ, जैसे ये आपका एक लोलक है, जो कि आप एक लोलक है, ये सबसे पहले जीरो पर है, इस स्थिति पे है। और जब ये लोलक को यहाँ से हम जीरो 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 से जब ए पर ले जाते हैं और ए से इसको ये यहाँ से ये घूमेगा और ये कहाँ जाएगा? बी स्थिति पर। पहले हम यहाँ से बीच से जीरो से अपनी इसकी माध्य स्थिति जीरो क्या है? माध्य स्थिति, बीच की स्थिति। और ये यहाँ से जाएगा ए पर और ए से फिर आएगा जीरो पर और तब ये जाएगा बी पर। तो इस एक बार ये जाने आने का जो है समय, इसे कहते हैं आवर्तकाल। इसे क्या कहते हैं बच्चों? आवर्तकाल। एक बार जाने आने को हम क्या कहेंगे? आवर्तकाल। तो ये एक फिगर होगा छोटा सा, ये आप बना करके और भेजेंगे मुझे। अगर ये लोलक, ये क्या है? लोलक। ये गोल सा जो है ये ये क्या है? ये लोलक है। लोलक को जब हम नचाते हैं, घुमाते हैं, तो ये क्या बनाता है? आवर्तकाल, एक आवर्तकाल। ये जब माध्य स्थिति से ए पर जाएगा और फिर रिटर्न होकर वापस आकर बी पर जाएगा तो ये क्या होगा? आवर्तकाल। और ये जो ओ है इसकी ये माध्य स्थिति है। माध्य स्थिति से एक बार दोलन करने का जो दोलन, एक दोलन को पूरा करने में, एक दोलन को पूरा करने में लगा समय, एक दोलन को पूरा करने में लगा समय क्या कहलाता है? आवर्तकाल। आपको अच्छे से दिख रहा है? एक दोलन को पूरा करने में लगा समय। अब दोलन क्या है? एक बार इसको हम माध्य स्थिति से खींचकर ए पर ले जाएं और ए पर ले जाकर के इसको हम छोड़ देते हैं, तो छोड़ेंगे तो ये कहाँ जाएगा? बी पर। तो एक बार दोलन, ये जो एक बार खींच के छोड़े तो ये क्या कहलाएगा? दोलन। और एक दोलन को पूरा करने में लगा समय क्या कहलाता है? आवर्तकाल। ओके, आपको आवर्तकाल समझ में आ गया? तो अब हम कल के क्लास में हम समझेंगे स्पीड को, जिसे हिंदी में कहते हैं चाल। तो हमारा चाल कल हम समझेंगे, आज आप इतना ही समझें। आवर्तकाल को याद करेंगे और लिख करके हमें छोटा सा नोट्स बनाकर एक छोटे से पैराग्राफ में सिर्फ आवर्तकाल को लिखकर भेजेंगे और एक फिगर बनाएंगे आवर्तकाल का। सिर्फ एक बीच में दोलन लोलक को लटकाना है और उसको एक तरफ ले जा करके छोड़ देना है ए और बी की स्थिति में। बस यही एक छोटा सा फिगर है जिसको आप अपने कॉपी पे ड्रॉ ड्रॉ करेंगे, उसको बनाएंगे फिगर को और उसके नीचे आवर्तकाल को लिखेंगे कि एक दोलन में, एक दोलन को पूरा करने में लगा समय आवर्तकाल कहलाता है। एक दोलन को पूरा करने में लगा समय आवर्तकाल कहलाता है। तो आज के लिए बस इतना ही। तो कल फिर मिलते हैं इसी समय ग्यारह बज के चालीस मिनट पे। सभी बच्चे आ जाएंगे क्लास में। आप लोग बहुत लेट भी कर रहे हैं, किसी की बैटरी भी चार्ज नहीं रह रही है, कोई बात नहीं है, फिर भी आप लोग प्रयास करेंगे कि अपनी बैटरी को पहले से ही चार्ज कर लें। हमारे क्लास में आप ससमय उपस्थित हो। Okay, good bye, have a nice day.